तो लास्ट टाइम Xiaomi की तरफ से एक अपडेट आया था Mi Music app की तरफ से, और यहाँ पे एक न्यू चीज़ जो जुड़ा है यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे छोटे से वर्ड में लिखा हुआ है सपोर्ट MP file format, वो भी इस म्यूज़िक प्लेयर में। तो इसका मतलब ये नहीं कि आपका इस म्यूज़िक प्लेयर में MP4 videos वगैरह भी चलेगा। इसका मेन मतलब ये है कि आपका जो MP4 files है वो MP3 में भी चलेगा विदाउट convert. वो कैसे, वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो बहुत जन कन्फ्यूजन है कि इसे आपको लाना कैसे है। तो जैसे आप what is new में टाइप करेंगे उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो जो न्यू फीचर्स और बग वगैरह अगर फिक्सिंग होगा वो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे तीन चीज़ न्यू मेंशन किया है। पहला है सपोर्ट MP4 format, उसके बाद इंटेलिजेंट सर्च फंक्शन, तो सर्च में भी थोड़ा बहुत चेंजेस हुआ है। उसके बाद फिक्सेड सम बग्स, तो बग्स भी बहुत था लेकिन अभी तक बग्स फिक्सिंग नहीं हुआ। इसके पिछले वीडियो में मैं आपको बता दिया है कि इसमें क्या बग था, तो वीडियो अगर नहीं देखे तो आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे इसका जो करंट वर्जन यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो वर्जन लिखा है 4.10.0.6, तो इसका करंट वर्जन है। और ये जो लास्ट अपडेट था यहाँ पे आप देख सकते हैं 17 फरवरी 2020, तो लास्ट टाइम में अपडेट हुआ। तो आपको इसे लाना क्या जो MP4 format है, तो यहाँ पे सिर्फ MP4 format को ही मैं बताऊंगा और बग्स वगैरह जो फिक्स हुआ नहीं है तो फिर बता के कोई फ़ायदा नहीं। और इंटेलिजेंट सर्च यहाँ पे क्या है कि छोटा सा फीचर्स है वो, मतलब वो मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे जैसे ओपन करेंगे तो ओपन होगा। तो फिलहाल ऐड वगैरह बहुत चलता है इसमें। और सर्च बार यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मान लीजिए कोई भी शॉर्ट चीज़ आप यहाँ पे लिखते हैं तो ऑटोमेटिकली वो आपको रिकमेंड करेगा कि आप ये चीज़ शायद लिखना चाहते हैं, तो आप इसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। पूरा पूरी लिखने से पहले वो आपको प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। तो आपको MP4 file लाना कैसे है, तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ऑडियो सब है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक चीज़ मैंने ऐड किया है स्नैपट्यूब वीडियो। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने वीडियो फाइल को भी ऐड किया है। तो फिलहाल एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे मैक्स प्लेयर में कौन कौन सा वीडियो फोल्डर बना हुआ है और कौन कौन सा अवेलेबल है, ताकि आपको भी यकीन हो जाए कि हाँ ये चीज़ वर्क कर रहा है, कोई ये फेक ट्रिक नहीं है। ट्रिक क्या है एक्चुअली में है ये। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने लास्ट टाइम ये वीडियो एक्सपोर्ट किया था अनटाइटल 1080p, ठीक है। तो इसका थोड़ा सा मैं सुना के बता देता हूँ आपको, देखिए।
तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से सैमसंग हो या वन प्लस हो या गूगल का टेक्स्ट अपने किसी भी।
तो ये वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, आप चाहे तो वहाँ से देख सकते हैं। इसे भी मैं आई बटन में दे दूँगा। फिलहाल यहाँ पे एक चीज़ ये एक्सपोर्ट फोल्डर हो गया, उसके बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए तो यहाँ पे दो फोल्डर नोटिस कीजिएगा, एक्सपोर्ट हो गया। एक्सपोर्ट में मैंने अपना जो वीडियो यहाँ पे आप देख सकते हैं चालू करके मैंने आपको दिखा दिया। और यहाँ पे और एक फोल्डर यहाँ पे नोटिस कीजिए, स्नैपट्यूब वीडियो पहले से ही था और भी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो ये सॉन्ग, इसको आप नोटिस करके रखिए। और इसका जो फोल्डर है आप देख सकते हैं स्नैपट्यूब वीडियो, ठीक है। तो इसे मैं अभी ला के दिखाऊंगा। तो मैक्स प्लेयर को क्लोज कीजिए, उसके बाद यहाँ पे आ जाइए अपना जो Mi Music app है। उसके बाद आपको करना क्या है, ये जो 3 डॉट है यहाँ पे आपको टैप करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए जो सेटिंग है यहाँ पे आपको आ जाना है। उसके बाद ये जो एडवांस वाला सेक्शन है यहाँ पे आपको आना है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजिए तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन न्यू मिल जाता है, display folder with MP files. तो ये है वो न्यू ऑप्शन जो बहुत ही अंदर में दिया हुआ है। तो आपको यहाँ पे टैप कर लेना और जो भी आपका वीडियो का फोल्डर रहेगा वो सब कुछ यहाँ पे मेंशन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी एक वीडियो फोल्डर ओपन करके रखा है और जैसे कि मैंने कहा था कि ये एक्सपोर्ट वाला जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसे आप टैप करके सेलेक्ट और ये फोल्डर जो 9 सॉन्ग यहाँ पे लिखा हुआ है इसे भी सेलेक्ट कर लेते हो। सेलेक्ट करने के बाद आपको बैक नहीं करना है, यहाँ पे जो साइन का मार्क है इसे आपको ऐसे क्लिक कर देना। उसके बाद बैक हो जाएगा आपने। उसके बाद आपको भी बैक आ जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको वो सर्च करना है कि हाँ वो फोल्डर आया है या नहीं। उसके बाद यहाँ पे आप जैसे आएंगे एक्सपोर्ट का फोल्डर यहाँ पे जैसे आए, उसके बाद देखिए जो अनटाइटल 1080p लिखा है यहाँ पे आपको देख सकते हैं। अब ये वीडियो फाइल ये ऑडियो में बन चुका है लेकिन कन्वर्ट नहीं हुआ है, सिर्फ ये ऑडियो को रन करेगा, वीडियो को हाइड कर देगा। जैसे यहाँ पे टैप करेंगे देखिए यहाँ पे,
तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से सैमसंग हो या वन प्लस हो या
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी ये ऑडियो में चल रहा है।
वो कैसे आपको सेट।
तो ये था वो new features MIUI music player में। और एक बार कंफर्मेशन में मैं आपको दिखा देता हूँ, जो एक्सपोर्ट में मेरा वीडियो था वही लिखा हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं आप अनटाइटल 1080p underscore है बीच में, ठीक है। तो ये था एक न्यू फीचर MIUI music में। तो जिन लोगों को इस एप्लीकेशन का अपडेट नहीं मिला है और इंस्टॉल करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाउनलोड लिंक दे दिया है, आप वहां से जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही, और इस तरह के छोटे मोटे टेक वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल को सिलेक्ट कर लें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Thank you.